आमिताब बच्चन और राजीव गांदी कितने गहरे दोस्ते ये तो सब भी को बता है लेकिन आमिताब बच्चन उन चन लोगों में से एक है जो दोस्ती करते हैं तो उसे लंबा निभाते हैं स्पेशली राजीव गांधी के केस में अमिताब ने राजीव गांधी के साथ एंड तक दोस्ती ने भाई और प्रूफ कर दिया कि उनके जाने के बाद भी अमिताब उनकी फैमिली के लिए खड़े हैं तो आज कब क्यों और कैसे में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि कब अमिताब और राजीव गांधी की दोस्ती थी क्यों पॉलिटिक्स का अच्छा एक्सपिरिंस नहीं होने के बावजुद इन दोनों की दोस्ती बनी रही और कैसे अमिताब ने प्रूफ किया कि वो राजीव गांधी को ना सिर्फ बड़े होते हुए देखा है बलकि उनका शादी करना उनका घर में सेटल हो जाना और उनके दो बच्चे होना इन फैक्ट अगर बात करे राहूल गांधी और प्रियांका गांधी की तो वो अमिताब को मामू कहकर बुलाया करते थे और अमि अमिताब के गांधी फैमिली के साथ रिलेशन्स को लेकर भले ही कितने ही लोगों ने सवाल क्यों नहीं खड़े किये हो अमिताब हमेशा उनके साथ ही रहे हैं भले ही वो संजय गांधी के लिए प्रचार करना हो या पिर जस वक्त राजीव गांधी अपने पिता संजय गा के साथ बॉंडिंग नजर आती रही है इन फैक्ट अमिताव ने अपने दोस्त के कहने पर ही पॉलिटिक्स भी जॉइन की अपने करियर के टॉप पर थे अमिताव जब उन्होंने कुछ टाइम के लिए बॉलिवुट से ब्रेक लिया और पॉलिटिक्स जॉइन कर ली हाला कि स्कैम के कारण उन्होंने पॉलिटिक्स को छोड़ भी दिया लेकिन इसके बावजूद उनकी दोस्ती में दराफ नहीं आई ये बात उस इंसिडेंट से प्रूव होती है जब राजीव गांधी को सूसाइड बॉंबर ने उड़ा दिया था जी हां राजीव गांधी चैन् दूसरे लोग भी जो राजीव गांधी के पास ही थे उनकी भी डेथ हो गई और 45 लोग इस बॉम ब्लास्ट में घायल हुए थे गांधी परिवार के लिए ये बहुत ही दुखत गड़ी थी जहां सब राजीव गांधी की इस डेथ से बहुत ही जदा दुखी थे वहीं कांस्पिरेसी के चलते उन्हें खतम कर दिया गया था ऐसे मेर राहूल गांधी को फिर से इंडिया बुलाने के लिए किसी ऐसे इंसान की जरूरत थी जो उनकी फैमिली मेंबर की तरह ही हो और तब अमिताब खुद आ गया है और उन्होंने कहा कि मेरी जिम्मेदारी है मैं राहूल को यहां पर लेके आऊंगा सेफ और वो अपने पिता के फ्यूंरल में शामिल जरूर होंगे तब अमिताब बच्चन फ्लाइट से राहूल गांधी को इंडिया लेकर आ रहे थे जिस वक्क अमिताब बच्चन राहुल गांदी को ला रहे थे तब मीडिया को इस बात की खबर थी और एक बहुत ही इंटरनाशनल न्यूस पेपर के जर्नलिस्त ने पाइलिट और एरलाइन्स के साथ अपनी सेटिंग करके उस फ्लाइट में एंट्री भी कर ली थी और परमी जारी कर ली थी ठीक उसी टाइम अमिताब ने फोटोग्राफर से एक सवाल पूछा उन्होंने कहा कि क्या आप नहीं चाहते हैं कि ये लड़का अपने पिताजी की इस दुखत गड़ी में अपने आपके साथ रहे और इसे अकेला छोड़ दिया जाए तब फोटोग्राफ पर ने अमिताब की उस बात को समझा और उसने वोटोग्राफ ट्लिक नहीं किया तो कुछ इस तरह से अमिताब ने बता दिए कि वो अपने दोस्त और उसकी फैमली के साथ तब भी खड़े हैं जब उनके दोस्त इस दुनिया में नहीं है थि ऐस रिक्वेस्ट के कारण ये फेस्बुक पेज बॉलिवुद ठिकाना फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बॉलिवुद ठिकाना